हेलो दोस्तों, मैं हूँ सुचित्रा और स्वागत है आपका मेरे चैनल Suchitra Explanation में। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं mydearbrothers का एपिसोड नंबर 11। तो हमारे मिस्टर जी ने जो खाया था टोफू, वो बहुत ही ज़्यादा तीखा था, जिससे उन्हें बहुत ज़्यादा मुंह में जलन हो रही थी। तो मिस सी पूछती हैं तुम ठीक हो? तो मिस्टर जी नाम में सर हिलाते कहते हैं नहीं। और फिर मिस सी कहती हैं कि तुमने 200 सालों से कुछ नहीं खाया, इसीलिए तुम्हें ये बहुत ज़्यादा तीखा लग रहा है। तभी वो सेडोंग जो होता है, उसका जो दोस्त होता है डेविल लॉर्ड का, वो उनके लिए पानी लेकर आता है मिस्टर, मिस्टर जी के लिए और उन्हें पानी देता है। और मिस्टर जी ना पानी भी नहीं पी पाते हैं। तो मिस सी क्या करती है, उनके हाथ से पानी लेती है और कहती है ये तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें पता है ना इसने इतना तीखा खाया है तो तुम उसे गर्म पानी दे रहे हो। तो डेविल लॉर्ड जो होता है वो कहता है जाओ इसके लिए बर्फ़ लेकर आओ। फिर हम देखते हैं कि डेविल लॉर्ड और उसके दोस्त ये दोनों की प्लानिंग होती है ये सब करने की। फिर हम देखते हैं मिस्टर जी और मिस सी दोनों लोग एक कमरे में सोने जाते हैं। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो उनके कमरे के बाहर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं तुम दोनों एक कमरे में नहीं सो सकते। फिर तैयार होते हैं तो कहते हैं ठीक है एक कमरे में सोना है, पर, अ, मेरी कुछ शर्तें हैं। वो कहते हैं कि तुम दोनों एक बेड पे नहीं सोओगे और तुम दोनों का कोई फिजिकल कांटेक्ट भी नहीं होगा। और कहते हैं कि जो खिड़की है ना वो तुम दोनों खोल, खोल कर सोओगे। तो मिस सी कहती है कि हम खिड़की खोल कर क्यों सोएं? तो मिस्टर शीडोंग कहते हैं कि खिड़की खोल कर सोओगे क्योंकि वो खिड़की मेरे कमरे के सामने ही है और अगर हाउशी यानी मिस्टर जी तुम्हारे साथ कुछ भी करने की कोशिश करेगा तो तुम एक बार चिल्ला देना, मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। मिस्टर डेविल लॉर्ड होते हैं वो मिस्टर हाउशी यानी मिस्टर जी से पंगा लेने लगते हैं। कहते हैं कि तुम एक लूज़र हो और तुम मुझसे दोबारा लड़ने, लड़ना चाहते हो तो फिर ठीक है आ जाओ देख लेते हैं, वैसे भी तुम दोबारा मुझसे हार जाओगे। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो कहते हैं देखो मैं और मिस सी हम दोनों भाई बहन हैं, तो तुम ना सिखाओ कि हम दोनों को कैसे रहना है कैसे नहीं रहना है। तो मिस सी जो होती है वो कहती है ये क्या कर सकता है।
मिस्टर
डेविल लॉर्ड मिस सी से कहते हैं कि ध्यान रखना, अगर इसने तुम्हारे साथ गलत करने की कोशिश की तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। तो जो मिस्टर जी होते हैं वो डेविल लॉर्ड को धक्का मारते हैं और अंदर रूम में चले जाते हैं और मिस्टर डेविल लॉर्ड बाहर खड़े खड़े देखते रह जाते हैं। डेविल लॉर्ड अपने रूम में बैठे बैठे भी मिस सी के रूम को देख रहे होते हैं। तभी उनका दोस्त आता है और पूछता है कि क्या देख रहे हो? तो डेविल लॉर्ड, अ, रूम दिखाता है मिस सी, मिस सी और मिस्टर जी का। डेविल लॉर्ड का जो दोस्त होता है वो कहता है अब हम क्या कर सकते हैं, मुझे लगता है कि मिस सी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। मिस्टर सीडोंग यानी डेविल लॉर्ड कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं क्या मिस सी को डेट करना चाहता हूँ, मैं उन्हें पसंद करता हूँ। तो उनका दोस्त कहता है इसमें बुरा भी क्या है, माना कि वो हाउशेक की शिष्य है पर तुम डेविल लॉर्ड हो, हम डेविल सेक के हैं और हमें उनकी रूल मान, हमें उनका रूल मानने की कोई ज़रूरत नहीं है। और कहता है कि अगर आप चाहो और जो हा-, हाउशी है ना मिस्टर जी वो आपसे हार चुके हैं तो उनका कोई हक नहीं बनता, वो अगर होशियार होंगे बुद्धिमान होंगे ना तो आपको उनकी बहन से डेट करने देंगे। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो कहते हैं मैं तुम्हें भी एक्सप्लेन नहीं कर सकता। जो डेविल लॉर्ड के दोस्त होता है वो कहता है कि तुम्हें मुझे एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है और हम डेविल सेक के हैं और डेविल सेक के लोग की जितनी भी चाहें उतनी लड़कियां रख सकते हैं, तो तुम मिस सी को रख सकते हो।
डेविल लॉर्ड और उनके दोस्त सेक के बाहर मिस सी और जी का इंतज़ार कर रहे होते हैं। तभी वो दोनों वहाँ पे आते हैं तो मिस्टर Shi Dong जाके उनसे पूछते हैं कि तुम लोग आ गए? तो मिस सी पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि मुझे माफ़ कर देना, कल मैं काफ़ी ज़्यादा रूड हो गया था उसके लिए और मैं तुम दोनों को एक ऑफ़र देना चाहता हूँ। और वो कहता है चलो मैं तुम दोनों को अदर वर्ल्ड का शहर घुमाऊँगा और जितने भी खर्चे लगेंगे ना वो सब मैं खर्चा उठाऊँगा। तो मिस सी जो होती है वो मना कर देती है, वो कहती है नहीं मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। तो फिर उनका जो दोस्त होता है ना वो कहता है आपको पता है यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी डिशेज़ मिलती है, मतलब उसको लालच दे रहा होता है कि बहुत अच्छी डिशेज़ मिलती है और मैं एक रेस्टोरेंट को जान मैं एक रेस्टोरेंट को जानता हूँ, वहाँ पे आपको 108 तरीके की डिश सर्व की जाएगी। और हाउसेक के लोग तो यहाँ पे कहीं घूमे नहीं है तो उन्हें पता नहीं है और हम लोग यहाँ पे घूमे हैं। तो मिस सी कहती है नहीं मुझे नहीं जाना है। तो उसका जो भाई होता है मतलब मिस्टर जी जो होते हैं वो समझ जाते हैं, वो कहते हैं मैं समझ गया। फिर डेविल लॉर्ड के जो दोस्त होते हैं कहते हैं तुम हाउशी तुम भले दो सौ सालों से नहीं खाए हो पर अपनी बहन को भूखा तो नहीं मारोगे ना। मिस सी जो होती है वो मना कर देती है, कह, कहती है नहीं मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे नहीं जाना। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो उनका चेहरा देखते हैं और समझ जाते हैं, कहते हैं मैं समझ गया, बहन जो है वो जाना तो चाहती है पर मेरी वजह से वो वहाँ जाने से मना कर रही है, वो नाराज़ है। तो वो कहते हैं कि ठीक है हम लोग चलते हैं। और इस बात पे मिस सी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं और खुशी से उन लोग के साथ जाने लगती हैं।
वो लोग वहाँ से
साथ में जा रहे होते हैं तभी उन्हें वो लोग देखते हैं कि एक छोटी सी बच्ची होती है जो कि गिर जाती है। तो उसका भाई उसे उठाता है और उसका हाथ पकड़ लेता है, कहता है मेरा हाथ पकड़ लो वरना तुम कहीं खो जाओगी। और मिस्टर जी जो होते हैं उन्हें ये बात बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है तो वो मिस सी का हाथ पकड़ लेते हैं। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो कहते हैं ये क्या कर रहे हो? तो मिस्टर जी कहते हैं हाथ पकड़ना मतलब साथ रहना, यानी मैं इसे कभी नहीं छोड़ूंगा, ऐसा वाला वादा हुआ। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो उन दोनों का हाथ पकड़ लेते हैं, कहते हैं मुझे भी इसमें शामिल कर दो। तो मिस सी जो होती है उनका हाथ झटक के आगे चली जाती हैं, कहती है खैर जाने दो। और वो लोग फिर वो उस होटल के बाहर पहुँचते हैं जहाँ पे डेविल लॉर्ड कहते हैं मैंने इन सारी जगहों को बुक कर लिया है तो चलो फन मज़े करते हैं। सब लोग अंदर जाते हैं और फिर जो मिस सी मिस सी को डेविल लॉर्ड बताते हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी का खाना मिलता है। तो मिस सी कहती हैं ठीक है मैं जाती हूँ चेक करके आती हूँ। और मिस सी खाना को मतलब वो जो भी खाने वाने में होता है वो चेक करने चली जाती हैं। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड और मिस्टर जी दोनों अकेले में होते हैं। तो मिस्टर जी पूछते हैं कि अच्छा बताओ हम लोग को यहाँ इनवाइट करने में तुम्हारा क्या पर्पज़ है? तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो कहते हैं कि एक साल पहले मेरी बहन खो गई है और मैंने उसे ढूंढने की बहुत कोशिश की, तुम्हें पता है मैंने उसे हर जगह ढूंढा पर वो कहीं नहीं मिली। और तुम्हें पता है मेरी बहन ना बिल्कुल तुम्हारी बहन जो कि मिस जी हैं सी हैं बिल्कुल उनकी तरह लगती है, इसीलिए मैं उनके करीब आते जा रहा हूँ। तो मिस्टर जो डेविल जो डेविल लॉर्ड के साथ मतलब मिस्टर जी जो होते हैं वो कहते हैं कि देखो तुम्हारी बहन खो दी है, तुम्हारी बहन तुमने घुमा दी है, तो तुम उस पर फोकस करो, मेरी बहन पर फोकस मत करो। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड मन में सोचते हैं कि तुम मेरी बहन पर फोकस करो, मैं तुम्हारी बहन पर फोकस नहीं कर रहा हूँ। और फिर कहते हैं कि देखो मैं ना तुम ना एक बहन के भाई हो तो तुम अच्छी तरह समझ सकते हो कि एक बहन से दूर रहना कितना बुरा होगा। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो उनकी बातों में आ, आ रहे होते हैं। वो कहते हैं कि हाँ मैं अपनी बहन से सिर्फ आधे दिन दूर रहा हूँ और फिर मुझे ये टाइम बिल्कुल टॉर्चर की तरह लग रहा था। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड कहते हैं कि मैं ये जो अदर वर्ल्ड के शहर आया हूँ, मैं सिर्फ अपनी बहन के लिए आया हूँ ताकि मैं अपनी बहन को ढूंढ सकूँ। तो मिस्टर अगर मेरी बहन मुझे नहीं मिली तो मैं मर जाऊँगा। तो जो मिस्टर जी होते हैं वो कहते हैं नहीं तुम ऐसे गिव अप नहीं कर सकते, तुम कोशिश जारी रखो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। तो मिस्टर जो डेविल लॉर्ड होते हैं वो क्या करते हैं, मिस्टर जी को गले लगा लेते हैं और कहते हैं ठीक है तुम मेरी मदद करना। और फिर हम देखते हैं डेविल लॉर्ड के साथ का जो दोस्त होता है वो जाकर वहाँ के होटल के मालिक से बात कर रहा होता है। वो उन्हें बहुत सारी इमोर्टल कॉइन्स देता है और कहते हैं देखो यहाँ पे ना बहुत सारी अच्छी लड़कियों का इंतज़ाम करो। तो वो कहता है देखो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता तो तुम यहाँ से निकल जाओ। तो वो जो होता है ना उसका दोस्त वो कहता है कि नहीं देखो हम लोग कुछ गलत काम के लिए नहीं मंगा रहे हैं, बल्कि हम लोग तो उसे बहन बनाने के लिए मंगा रहे हैं। और वो उस होटल के मालिक को बहुत सारे इमोर्टल कॉइन्स देता है जिससे कि वो होटल का मालिक मान जाता है। फिर अगले सीन में ये लोग क्या करते हैं, बाहर जाते हैं और मिस्टर हाउस यानी मिस्टर जी और मिस्टर डेविल लॉर्ड दोनों की तस्वीर लगाए होते हैं और ये लोग सबसे दस दस कॉइन्स मांगते हैं। कहते हैं डेविल लॉर्ड और मिस्टर हाउस यानी मिस्टर जी हमारे यहाँ खाने पे आए हुए हैं, तो जिसे जिसे उन्हें देखना है वो लोग दस कॉइन्स दें और अंदर जाएं। फिर तीनों खाने के लिए एक साथ जाते हैं। तो जहाँ पे मिस जी को थोड़ा सा शक होता है, मिस सी को थोड़ा सा शक होता है, तो वो डेविल लॉर्ड से पूछते हैं ये सब क्या हो रहा है। तो वो कहता है ये सिस्टर सेलेक्टिंग कॉन्सर्ट है। तो वो बोलती है कि ये क्या होता है, ये क्यों है। तो जो मिस्टर जी होते हैं ना वो बताने जा रहे होते हैं, तो डेविल लॉर्ड क्या करते हैं टाल देते हैं, कहते हैं कि चलो अब टाइम हो गया हम लोग चलते हैं। फिर बाद फिर वो लोग सभी लोग अपनी अपनी सीट पे बैठ जाते हैं। सबके बैठने के बाद मिस्टर डेविल लॉर्ड के दोस्त आते हैं और वो अच्छा सा प्रणाम करते हैं और फिर पहली लड़की आती है और सभी लोग यानी मिस्टर डेविल लॉर्ड और मिस सी जो होती है ना वो लोग उन्हें रिजेक्ट करने कर देते हैं और जो मिस्टर जी होते हैं वो उसे अप्रूव कर देते हैं यानी एक्सेप्ट कर लेते हैं। वो कहते हैं अच्छी है। फिर वहाँ पे बहुत सारी लड़कियाँ आती हैं, जितनी आती हैं उन सबको मिस सी और मिस्टर डेविल लॉर्ड वो लोग रिजेक्ट कर देते हैं और मिस्टर जी जो होते हैं वो उसको अप्रूव कर देते हैं। फिर वहाँ पे एक मोटी सी लड़की आती है जिसके आते ही ना पूरा ज़मीन ऐसे हिलने लगता है, उसको भी मिस्टर जी मिस्टर जी जो होते हैं अप्रूव कर देते हैं। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड पूछ कहते हैं कि ये तुम क्या कर रहे हो, तुमने सभी लड़कियों को अप्रूव कर दिया, आज हमने एक सौ तिरपन लड़कियां देखी जिसमें से तुमने सबको अप्रूवल दे दिया। तो मिस्टर जी जो होते हैं कहते हैं हाँ इसमें बुराई क्या है, सभी लड़कियों लड़कियां जो हैं उनका राउंड फेस है, बड़ी बड़ी आंखें हैं और जो भी ऐसा है वो सिस्टर बनने के बिल्कुल काबिल है। तो मिस सी जो होती है वो कहती है तुम्हें क्या लगता है कि अगर वो लड़की हो तो सिस्टर बनने के काबिल है। तो मिस्टर जी कहते हैं हाँ इसमें बुराई क्या है। तो डेविल लॉर्ड कहते हैं ये गलत है, तुम क्या सोचते हो कि जो भी लड़की हो वो बहन बनने के लायक है।
तो जो मिस सी होती है उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, वो क्या करती है वहाँ से उठ के भाग जाती हैं, चली जाती हैं। फिर मिस्टर डेविल लॉर्ड उनको मना कर लाते हैं और वो फिर तीनों लोग खाने पे बैठते हैं जहाँ पे उनके लिए खाना आता है जो कि एक पक्षी सेब का खाना होता है और वो बहुत ही ज़्यादा देखने में अट्रैक्टिव लग रहा होता है। मिस्टर डेविल लॉर्ड कहते हैं कि ये बर्ड मतलब ये खाना हमने सौ डिशेज में से चुना है, कैसा लगा? तो मिस जी जो होती है, मिस सी जो होती है उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता, वो कहती हैं ये अच्छी नहीं है। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो कहते हैं अच्छी है। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड कहते हैं कि तुम्हें क्या हो गया सिसिया, ये तो इतनी अच्छी है क्योंकि हमने सौ डिशेज में से चुना था। फिर वहाँ पे एक दूसरा खाना आता है जिसमें से दो ड्रैगन एक बॉल के लिए लड़ रहे होते हैं। तो mister G mister D जी और मिस डेविल मिस्टर डेविल लॉर्ड दोनों जब चॉपस्टिक उठाकर खाने जाते हैं तो दोनों फिर उस ड्रैगन की तरह ही दोनों लड़ने लगते हैं। फिर जो मिस सी जो होती है वो बॉल बॉल को ऐसे गुस्से से उठा लेती है और कहती है तुम लोग कभी बॉल से भी तो पूछ लो उसे क्या चाहिए, ड्रैगन की तरह लड़ने लगे। फिर उनकी तीसरी डिश आती है जो कि एक बिल्डिंग की तरह होती है, वो कोई क्रैप होता है, वो कहते हैं कि एक ही क्रैप है जो कि इस बिल्डिंग को पार कर सकता है। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो कहते हैं ये मैं कर सकता हूँ, तुम तो होपलेस हो। हाउशी मतलब मिस्टर जी को कह रहे होते हैं कि तुम होपलेस हो क्योंकि तुम पिछली बार भी मुझसे हार मान गए थे। इस घर में तो मैं ही जाऊँगा क्योंकि मैं ही पिछली बार भी तुमसे जीता था और तुम्हें तो अगले 200 साल तक वेट करना पड़ेगा लीडर बनने के लिए। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो कहते हैं मैंने अपनी बहन से प्रॉमिस किया और मैं लीडर ज़रूर बनूंगा। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड जो होते हैं वो कहते हैं ऐसा कभी नहीं होगा। डेविल लॉर्ड कहते हैं कि तुम लास्ट टाइम हार गए थे और मैंने सब कुछ किया था, तो इस बार मैं ही लीडर बनूंगा। तो मिस्टर जो जी होते हैं वो कहते हैं ऐसा कभी नहीं होगा क्योंकि अब मेरे पास हार्ट ऑफ गार्जियन है। तो मिस्टर डेविल लॉर्ड कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे पास एक बहन है तो तुम हार्ट ऑफ गार्जियन बन गए, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारी बहन तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाएगी? तो मिस जी कहती है अच्छा तुम्हारा क्या मतलब है, इसका मतलब तुम्हारा मतलब मुझसे है? तो वो कहती है मुझे तुमसे बात करनी है और उसे किनारे पे ले जाती हैं। मिस सी कहती है अब बताओ क्या बोल रहे थे तुम, मैंने कोई गलती की है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तो मिस्टर सीडोंग जो होते हैं वो कह, कहते हैं कि तुमने एक से बहुत ज़्यादा गलती की है। तो मिस सी कहती हैं कि तुमने बचपन से किसी भी मेल को मेरे पास नहीं आने दिया, किसी को भी मेरा दोस्त नहीं बनने दिया तुमने। तो मिस्टर सीडोंग जो होते हैं वो कहते हैं मैं तुम्हारा भाई हूँ और मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। तो मिस सी जो होती है वो कहती है कि तुम्हें क्या लगता है मैं मिस मिस्टर जी की बहन बनना चाहती हूँ? नहीं मैं, लेकिन मैंने उससे बहन और बहन और भाई की कॉन्ट्रैक्ट पे साइन किया, मैं क्या पागल हूँ? डेविल लॉर्ड कहता है अच्छा तुम उसकी सिस्टर नहीं बनना चाहती पर तुम ये सब उसके लिए ही तो बोल रही हो। तो मिस सी जो होती है कहती है क्या कह रहे हो तुम? मिस्टर सीडोंग को कुछ नहीं समझ आता तो वो क्या करते हैं ना मिस जी, मिस मिस्टर जी के खिलाफ भड़काने लगते हैं। कहते हैं तुम्हें तुमने देखा उसके लिए हर एक बहन सुटेबल है, उसके लिए सारी लड़कियां एक जैसी है, तुम कोई अनोखी नहीं हो उसकी लाइफ में। और उसको बहुत उनको मतलब बहुत ज़्यादा भड़काते हैं कि वो पहाड़ों पे बचपन से ही रहा है और अब देखो जब बाहर आया तो उसे हर एक लड़की अट्रैक्टिव लग रही है। तो मिस सी जो होती हैं वो कहती हैं कि देखो वो बहुत ही सिंपल है, वो किसी लड़की को हर्ट नहीं करना चाहता, इसीलिए उसने सबके लिए एक जैसा बात कहा। तो मिस्टर शीडोंग जो होते हैं कहते हैं कि ठीक है तुम में तुम मैं तुम्हारा रियल ब्रदर हूँ, तुम और तुम ही मेरी हमेशा के लिए बहन रहोगी, इसके अलावा मेरी कोई बहन नहीं होगी, इसके बारे में तुम सोचना। और फिर वहाँ से चले जाते हैं। अगले सीन में हम मिस्टर बिहोंग और उनके सभी साथियों को देखते हैं, जहाँ पे वो और किनफिन सभी लोग चल रहे होते हैं। तो मिस्टर मिस्टर जो बिहोंग होते हैं वो कहते हैं कि कितनी सुंदर जंगल है, चलो हम लोग यहीं पे आराम करते हैं, मैं तो पूरा थक गया हूँ। तो उनके जो मास्टर होते हैं कहते हैं नहीं हमें जल्दी चलना है, तो चलो यहाँ से। मिस्टर बिहोंग जो होते हैं वहीं पे बैठ जाते हैं, कहते हैं मैं तो नहीं जाने वाला हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ और मैं यहाँ से अभी हिलूँगा भी नहीं, थोड़ी देर आराम करने के बाद ही जाऊँगा। उनके मास्टर इन सब के लिए मना कर रहे होते हैं। और फिर जो मिस्टर बिहोंग होते हैं ना वो समय बर्बाद ही कर रहे होते हैं उन लोगों का, क्योंकि उन्होंने ड्रोन भेजा था और वो सोचते हैं कि मैंने ड्रोन भेजे काफ़ी टाइम हो गया और उसका कोई जवाब भी नहीं आया, अभी तक पता नहीं सब कुछ ठीक हुआ होगा कि नहीं। तभी अचानक से वहाँ पे एक लोग तीन लोगों की चिल्लाने की आवाज़ आती है। ये वही तीनों लोग होते हैं जो लोग अमीर बाप के बिगड़े बेटे यानी मिस्टर हे को हे की पिटाई लगाए थे। वहीं पे ये लोग जाते हैं जहाँ पे उन तीनों में से एक के पैर पे गहरा चोट लगा होता है।
वो जो
डाकू लुटेरे होते हैं ना वो कहते हैं तुम लोग कौन हो? तो जो मिस्टर बियोंग होते हैं वो उसकी बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते, वो जाकर उसके चोट को देख रहे होते हैं और वो कहता है कि तुम मरना चाहते हो क्या, ये क्या कर रहे हो? उससे मतलब चोट को दिखाना भी नहीं चाहता। तो मिस्टर बियोंग क्या करते हैं, एक दवाई निकालते हैं उसके मुंह पे उसके मुंह में डाल देते हैं, जिससे कि उसका दर्द बिल्कुल सही हो जाता है। जो डाकू होता है ना वो कहता है कि तुमने मुझे खाने को क्या दिया, तुम तो एक अच्छे डॉक्टर हो, क्योंकि मेरा चोट बिल्कुल गायब हो गया। तो मिस्टर मिस्टर बियोंग जो होते हैं वो कहते हैं पर तुम लोग तो लुटेरे हो ना। तो वो लोग कहते हैं कि तुम्हारा मतलब क्या है। फिर मिस्टर बियोंग क्या कहते हैं अपने साथी लोगों से कहते हैं ठीक है इन दोनों को पकड़ो और जेल में डाल दो। तो जो मास्टर होते हैं कहते हैं तुम सच में ऐसा करना चाहते हो? तो मास्टर मिस्टर बियोंग जो होते हैं वो कहते हैं देखिए अच्छाई करना हम लोग का कर्म है, हम लोग अच्छाई करेंगे, बट ऐसे लुटेरों को हम लोग खुला भी तो नहीं छोड़ सकते ना। अगले सीन में हम देखते हैं mister devil lord, mister C, miss C और मिस्टर जी, ये तीनों लोग फिर से वहीं पे आते हैं जहाँ पे सिस्टर सिलेक्शन का कॉन्सर्ट हो रहा था, वहाँ पे सभी लोग तैयारी कर रहे होते हैं। तो मिस जी सी जो होती है वो कहती है ठीक है चलो काम जल्दी शुरू करो। तो मिस्टर जी जो होते हैं वो सोच रहे होते हैं कि सी डोंग को यानी मिस्टर डेविल लॉर्ड को जल्दी से उनकी बहन ढूंढ के देनी होगी, एक नहीं बहन, वरना वो मेरी बहन के पीछे पड़ जाएंगे। और फिर तीनों लोग बैठते हैं आराम से, कहते हैं कि चलो ठीक है शुरू करते हैं। फिर तभी वहाँ पे एक लड़की आती है जो कि बहुत ही सुंदर सा डांस करती है, पर उसके मुंह पे एक मास्क होता है। जो वो डांस करती है ना वो डांस सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। मिस्टर सीडोंग जो होते हैं उनको भी पसंद आता है, कहते हैं कहते हैं कि ये डांस तो बहुत अच्छा कर रही है। और जब वो पास आती है सीडोंग और मिस्टर जी के पास आती है तो मिस्टर सीडोंग जो होते हैं वो उसको इशारा कर रहे होते हैं, यानी डेविल लॉर्ड जो है इशारा कर रहे होते हैं कि आओ और इसको लेके जाओ, मतलब वो इशारे में बता रहे होते हैं कि इसको लेके जाओ। तो जो वो लड़की होती है ना वो पास आती है और डेविल लॉर्ड को यानी सीडोंग को पकड़ के ले जाती है और दोनों लोग साथ में डांस करते हैं। और दोनों लोग साथ में डांस कर रहे होते हैं तभी अचानक से उस लड़की का मास्क खुल जाता है और जैसे उसका मास्क उतरता है तो वो कहती है भाई, डेविल लॉर्ड को भाई कहती है और जो डेविल लॉर्ड होता है उसको बहन कहता है।
ये बात सुनकर जो मिस्टर जी और मिस सी होते हैं वो दोनों लोग खड़े हो जाते हैं। वो लोग कहते हैं भाई, और हमारा आज का एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata bye bye good night.